नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY के यूट्यूब चैनल में। जो हमारी MCQ series चल रही है, आज उसका पार्ट नंबर 14 है। ये जो MCQ series है AGRICULTURE के सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। देखो दोस्तों, SADO RHEO का एग्जाम है अभी 11 तारीख को, उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, AFO के लिए भी इंपॉर्टेंट है, NFL के एग्जाम डेट आ गई उसके लिए भी इंपॉर्टेंट। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखना, आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। मेरा नाम है Girraj kirar। अगर आप चैनल पर लाइक नए हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जो स्टूडेंट NFL MR का फॉर्म भरे हैं, ठीक है, marketing representative national fertiliser limited का, उनकी एग्जाम डेट आ चुकी है भाई। एग्जाम डेट 16 से लेके 19 है ना, दिसंबर के बीच है। हाँ, एमटी की भी डेट यही है, ठीक है, एमटी की डेट भी यही है। एमटी की आप वेबसाइट पे चेक करो ना, उसकी भी डेट उन्होंने यही दी है ना, ठीक है, मार्केटिंग ट्रेनिंग की। तो अगर आपको टेस्ट सीरीज चाहिए तो आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, जिसके अंदर टोटल मॉक टेस्ट है 50 प्लस, 50 से ज़्यादा है, ठीक है। यहाँ पर आपको 15 मिलेंगे फुल लेंथ, 35 मिलेंगे सब्जेक्ट वाइज। इस पर आपको 250 प्राइस है और आपको 10% एक्स्ट्रा यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप कूपन कोड अभ्यास कौन सा यूज करेंगे, आप अभ्यास 10 का इस्तेमाल करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पर कूपन कोड मिल जाएगा। तो आप इसको अप्लाई कर देना, आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके लिए क्या करना है, आपको ABHYAAS AGRI ACADEMY के एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, आपको टेस्ट सीरीज परचेस करना है, ठीक है। या फिर इस वीडियो के अंदर लिंक दी है, आप डायरेक्ट वहां से परचेस कर सकते हैं। इसके बाद अगर AFO की प्रिपरेशन करना चाहते हैं दोस्तों, आप वो कर सकते हैं, लाइव क्लासेस बैच अवेलेबल है। या ओनली आपको 2 महीने 3 महीने के लिए AFO को ओनली 2 महीने के लिए कोर्स चाहिए, कम प्राइस में आपको 750 के अंदर video recorded video, live recorded video, mock test, PDF सब कुछ आपको अवेलेबल है। टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। आप हमारे टेलीग्राम इंस्टाग्राम से जरूर जुड़ें, क्योंकि यहाँ पर फ्री मॉक टेस्ट, यहाँ पर आपको फ्री MCQ की प्रैक्टिस कराई जाती है, इसलिए ये आपके लिए बेनिफिट है। ये हमारी एप्लीकेशन है, आप इसे गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए तो डिस्कस करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है पहला, ध्यान से समझना। क्या क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा कथन यादृच्छिक मिलन के बारे में सही है, ठीक है। Which statement is correct about the random mating. ये क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाता है, पूछा भी गया है कि what is the random mating. देखो रैंडम मैटिंग क्या है और इससे रिलेटेड जो चीजें हैं, देखो क्या है कि रैंडम मैटिंग एक प्रकार का ब्रीडिंग मेथड होता है। क्या होता है, ब्रीडिंग मेथड है, ठीक है। ये इसमें क्या होता है कि जो फीमेल गैमेट होता है, एवरी फीमेल, जो फीमेल गैमेट है उसको हर मेल गैमेट के साथ यूनाइट होने का इक्वल चांस होता है, ठीक है। ये एक आउटब्रीडिंग की मैकेनिज्म होती है कि एक फीमेल फ्लावर है, ध्यान से सुनना, ठीक है। रैंडम मैटिंग का मतलब ये फीमेल फ्लावर है ना, ये यहाँ पर, ठीक है। तो ये फीमेल फ्लावर है ना, ये किसी भी मेल गैमेट के साथ फर्टिलाइजेशन हो सकता है, इसका किसी भी मेल गैमेट के साथ फर्टिलाइजेशन हो सकता है। तो क्या होता है कि female, female gamete has equal chances to unite with every male gamete, it is called random mating. इसे क्या कहते हैं हम? रैंडम मैटिंग कहते हैं ना, कि हर फीमेल को हर मेल गैमेट के साथ यूनाइट होने का इक्वल चांस होता है। क्लियर है? ये एक आउटब्रीडिंग की मैकेनिज्म होती है। क्या होती है? It is the form of outbreeding, है ना, आउटब्रीडिंग की एक मैकेनिज्म, ठीक है, क्रॉस पोलिनेटेड की मैकेनिज्म होती है। In random mating each female gamete has equal chance to mate with every male gamete, ठीक है। इसके बाद it is useful for the development of synthetic and composite. Synthetic और कंपोजिट वैरायटी बनाने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो यहाँ पर सारे स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है? ऑल ऑफ these है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो क्वेश्चन है ये एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। जो स्टेट गवर्नमेंट से ADO, SDO, ADA exam होता है, वहां पर ये राजस्थान का डबल ए है, तो वहां पर आपसे क्वेश्चन आएगा कि स्पोरोफिटिक एक सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी होती है, स्पोरोफिटिक सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी होती है। अगर आपको ये जीनोटाइप दिया है वहां पर कि आपको ये क्रॉस कराना है ना, एस वन एस टू और एस वन एस थ्री के बीच क्रॉस कराना है, तो क्रॉस कराने के बाद क्या प्रोजेनी बनेगी, ठीक है। देखो इसमें जो क्रॉस कराएंगे तो यहाँ पर कोई भी प्रोजेनी, नो प्रोजेनी है, कोई भी प्रोजेनी नहीं बनेगी, ठीक है। उसका कारण होता है, उसका रीजन ये होता है, ठीक है, कि स्पोरोफिटिक सिस्टम एक डोमिनेंस सिस्टम काम करता है। तो ये एस वन एस टू होता है, ये एस वन की तरह काम करेगा। अगर ये इधर मैच कर जाता है, ठीक है, ये एस वन यहाँ पर मैच कर गया, इसलिए आंसर क्या है, नो प्रोजेनी। दोस्तों अब एक पांच मिनट में आप ये कंसेप्ट नहीं सीख सकते, ये बहुत लंबा कंसेप्ट है, तो आप आंसर याद कर लेना, ठीक है। हाँ, और ये इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में ये आप सीख सकते हैं। क्या है, plant species belongs to the gametophyte SI, है ना। देखो सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी होती है, एक होती है गैमेटोफिटिक, एक होती है स्पोरोफिटिक। कितने प्रकार की, दो प्रकार की, गैमेटोफिटिक, स्पोरोफिटिक। अब देखो गैमेटोफिटिक हो या स्पोरोफिटिक, पोलन ग्रेन तो होते ही है, पोलन ग्रेन काम के होते हैं उसके अंदर, है ना, कि वो दूर जाके क्रॉस पोलिनेशन कर सकते हैं। तो गैमेटोफिटिक सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी में जब पोलन ग्रेन जो होता है मेल प्लांट से दूर जाता है, उस समय पोलन ग्रेन बाइन्यूक्लिएट होता है या ट्राइन्यूक्लिएट, मतलब पोलन ग्रेन के अंदर कितने न्यूक्लियस होते हैं, दो होते हैं या पोलन ग्रेन के अंदर तीन होते हैं, ठीक है। अगर दो होंगे तो बाइन्यूक्लिएट कहते हैं, ठीक है, और तीन होते हैं तो ट्राइन्यूक्लिएट कहते हैं ना, तीन होते हैं तो ट्राई। तो क्या होता है गैमेटोफिटिक में बाइन्यूक्लिएटेड कंडीशन होती है ना, क्या होती है बाइन्यूक्लिएट। अगर आपसे यही क्वेश्चन ऐसा पूछता ना कि स्पोरोफिटिक में, स्पोरोफिटिक एसआई के अंदर कैसा होता है पोलन ग्रेन, तो आप बताते हैं कि सर ये होता है ट्राइन्यूक्लिएट। तो यार लिख लेना आप, है ना, स्पोरोफिटिक सिस्टम के अंदर क्या होता है, तो आंसर है ट्राइन्यूक्लिएटेड होता है। चलिए, है ना, question number fourth, question number fourth क्या है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट कर लो, ये एग्जाम में आएगा इस बार टपकेगा, है ना, ठीक है। क्या इंपॉर्टेंट है, अगर किसी प्लांट में कि पुष्पी पादपों में वह स्थिति जिसमें परागण परागकण या तो अनुपस्थित होते हैं या फिर कार्यहीन होते हैं, उसे क्या कहते हैं इंग्लिश में, a condition in which pollen is either absent, या तो पोलन ग्रेन एब्सेंट है या फिर नॉन फंक्शनल होते हैं। अगर किसी प्लांट में पोलन ग्रेन या तो एब्सेंट है या फिर कैसे हैं? नॉन फंक्शनल है, मतलब कोई काम का नहीं है वो प्लांट, ठीक है, स्टेराइल है, तो इसे बोलते हैं मेल स्टेरिलिटी। क्या है? मेल स्टेरिलिटी। इसकी किसकी डेफिनेशन है? ये मेल स्टेरिलिटी की डेफिनेशन होती है ना। मेल स्टेरिलिटी क्या होता है कि जो प्लांट है, ये जो एंथर है ना, एंथर, ये जो एंथर है, इस एंथर के अंदर या तो पोलन ग्रेन है नहीं है, पोलन ग्रेन एब्सेंट है, पोलन ग्रेन क्या है? एब्सेंट। बात समझ में आ रही है? या तो पोलन ग्रेन क्या है? एब्सेंट है, ठीक है, ये कंडीशन, या फिर पोलन ग्रेन है लेकिन कोई काम की नहीं है, ठीक है, पोलन ग्रेन है लेकिन ये कोई काम के नहीं है, नॉन, अगर कोई काम के नहीं है, नॉन फंक्शनल है, तो क्या ये फर्टिलाइजेशन कर सकते हैं? तो आंसर है नहीं कर सकते, ठीक है। क्या फर्टिलाइजेशन कर सकते हैं? अगर किसी व्यक्ति का क्या हो गया, सरकार ने पकड़ के क्या कर दिया, नसबंदी, तो नसबंदी के बाद क्या वो वापस फादर बन सकता है क्या? तो आंसर नहीं। तो ऐसा ही है, समझो, ठीक है, ये प्लांट की नसबंदी वाला सिस्टम है, है ना, कि पोलन ग्रेन या तो एब्सेंट होते हैं, ठीक है, और या तो पोलन ग्रेन नॉन फंक्शनल होते हैं, तो उस कंडीशन में पोलन ग्रेन कभी भी फर्टिलाइजेशन नहीं करते। तो इस कंडीशन को फ्लावर में हम कहते हैं मेल स्टेरिलिटी। क्या कहते हैं? नरबंध्यता कहते हैं। क्या कहते हैं? नरबंध्यता, है ना। हिंदी में अगर पूछा जाए तो क्या बोलेंगे? नरबंध्यता, मेल स्टेरिलिटी कहते हैं, ठीक है। अब इसी जैसा एक और होता है सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी। ध्यान से सुनना, सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी है ना, अब सुनना एक और चीज क्या, कि ये जो सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी होती है ना, इसमें जो पोलन ग्रेन होते हैं ये फंक्शनल होते हैं, इस केस में ये फंक्शनल होते हैं, लेकिन ये है ना सेम फ्लावर की स्टिग्मा पर जर्मिनेट नहीं होते, सेम फ्लावर की स्टिग्मा पर ये सीड का फॉर्मेशन जर्मिनेट नहीं होती। सेम फ्लावर के पोलन ग्रेन, एक ही फ्लावर के पोलन ग्रेन उसी फ्लावर की स्टिग्मा पर जर्मिनेट नहीं होते, लेकिन किसी दूसरे फ्लावर पर जाके जर्मिनेट हो सकते हैं, अदर फ्लावर पर जाकर पोलिनेशन फर्टिलाइजेशन कर सकते हैं। बात समझना, ठीक है, कि ये जो फ्लो, ये एक ही फ्लावर है, अगर ये सेम फ्लावर है ना, एक ही फ्लावर के अंदर अगर ऐसा हो रहा है ये पोलन ग्रेन यहाँ जाते हैं स्टिग्मा पर, तो क्या नहीं होगा, फर्टिलाइजेशन, पोलिने है ना, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, जर्मिनेशन नहीं होगा। अगर यही पोलन ग्रेन अगर किसी अदर फ्लावर पर चले जाते हैं तो फर्टिलाइजेशन कर देंगे। मतलब पोलन ग्रेन तो काम के हैं, ठीक है, लेकिन घर से बाहर जा रहे हैं ना, घर के अंदर कुछ नहीं कर रहे, घर से बाहर जाकर क्या कर रहे हैं, तो फर्टिलाइजेशन। तो ये होती है सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी, ठीक है। हेट्रोसिस क्या होती है कि एफ वन का सुपीरियर होना, ठीक है, superiority of F one over its parent, यही होता है भाई। हेट्रोसिस का मतलब क्या होता है, ठीक है, superiority of F one over its parent, है ना, ओवर इट्स पेरेंट, मतलब ठीक है कि बच्चों का अपने पेरेंट से सुपीरियर होना क्या कहलाता है, तो आंसर हेट्रोसिस कहलाता है। हाइब्रिड इनवाइबिलिटी क्या होता है कि जो हाइब्रिड होता है, हाइब्रिड उससे वाइबल ऑफस्प्रिंग नहीं बनता है ना, inability of a hybrid to produce viable offspring, ठीक है, हाइब्रिड से एक वाइबल ऑफस्प्रिंग नहीं बन पाती है, वो हाइब्रिड इनवाइबिलिटी होता है। तो यहाँ पर आंसर है मेल स्टेरिलिटी। चलिए अगला है which male sterility highly unstable, most important. अगला, हाँ एक क्वेश्चन और जो बार बार पूछा जाता है क्या कि मेल स्टेरिलिटी का यूज क्या है, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछते हैं कि मेल स्टेरिलिटी का क्या यूज है ना, तो इसका यूज क्या होता है लिख लेना आप, है ना। हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन में क्या होता है भाई, इसका जो उपयोग होता है वो होता है हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन। क्या होता है, हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन में इसका यूज होता है। क्लियर। चलिए और क्या, मेल स्टेरिलिटी हाईली अनस्टेबल है ना, मेल स्टेरिलिटी जो होती है हाईली अन-, कौन सी मेल स्टेरिलिटी हाईली अनस्टेबल होती है, तो इसका आंसर होता है जेनेटिक मेल स्टेरिलिटी हाईली अनस्टेबल होती है, और ये वाली स्टेबल होती है ना, सीएमएस स्टेबल होती है। चलिए, introduction that can be use for the commercial cultivation as a variety without any change in the original genotype is refers. कि हम किसी देश से कोई मटेरियल लेके आते हैं उसको कहते हैं इंट्रोडक्शन। किसी अदर कंट्री से हम मटेरियल लेके आए, वैरायटी लेके आए, हमने वो मटेरियल जो लाए उसको एज ए वैरायटी हमने लगा दिया, उसके जीनोटाइप में कोई हमने बदलाव नहीं किया, तो उसे कहते हैं हम डायरेक्ट इंट्रोडक्शन। क्या कहते हैं उसे हम, डायरेक्ट इंट्रोडक्शन कहते हैं। अगर हम उसमें कुछ बदलाव करते हैं, उसकी जीनोटाइप में कुछ चेंज करते हैं, तो वो होता है सेकेंडरी या फिर इनडायरेक्ट, है ना। अगर उसमें कुछ चेंज करते हैं, लेकिन अगर हम उसमें कोई बदलाव नहीं करते, जैसा हम लेकर आए थे ऐसा हमने सीधा का सीधा कॉमर्शियल कल्टीवेशन के लिए ग्रो किया, तो उसे बोलेंगे डायरेक्ट। चलिए इसके बाद yellow vein mosaic virus is transmitted by, ठीक है, जो येलो वेन मोजेक ऐसे भिंडी है, ओकरा के अंदर येलो वेन मोजेक नाम की डिजीज होती है, तो वो किससे ट्रांसमिटेड होती है, मोस्ट इंपोर्टेंट है सफेद मक्खी से, किससे, व्हाइट फ्लाई से ट्रांसमिटेड होती है। इसके बाद अगला कौन सा है, ठीक है, अगला मोस्ट इंपोर्टेंट है, when only undesirable off type, undesirable off type plants are removed from the field and rest are allowed to grow further, it is called, तो इसे बोलते हैं नेगेटिव मास सिलेक्शन। सॉरी, इसे क्या बोलेंगे हम, नेगेटिव मास सिलेक्शन। ठीक है, क्या होता है, ऑफ टाइप प्लांट को रिमूव करना। ऐसे हमारा खेत है, ठीक है, इस खेत में से क्या करना हमको, ऑफ टाइप प्लांट रिमूव करना, जो कोई काम के प्लांट नहीं है ना, अनडिजायरेबल प्लांट है, उसको रिमूव करना। तो ये एग्जाम में पूछेंगे क्या कहते हैं, इसे रोगिंग कहते हैं। क्या कहते हैं, रोगिंग। अगर ये आए ना कि ऑफ टाइप प्लांट को रिमूव करना ओनली, अगर ऐसी डेफिनेशन आई कि ओनली ऑफ टाइप प्लांट को रिमूव करना, क्या कहते हैं, रोगिंग। ठीक है, ऑफ टाइप प्लांट को रिमूव करना और जो काम किए उनको साथ में रखना फील्ड में। ठीक है, तो ये कौन सा मास सिलेक्शन होता है, पॉजिटिव या नेगेटिव, ये होता है नेगेटिव मास सिलेक्शन। कौन सा, नेगेटिव। ठीक है, लेकिन आप क्या याद रखेंगे, ये वाली टर्म है ना, आप IBPS-AFO के लिए कि ऑफ टाइप प्लांट को रिमूव करना क्या कहलाता है, रोगिंग कहलाता है। क्या कहलाता है भाई, रोगिंग, याद रखना, ये एग्जाम में आएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है, example of the homogeneous and heterozygous population. तो हाइब्रिड है ना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। हाइब्रिड जो होता है क्या होता है, होमोजीनियस होता है। क्या होता है भाई, हाइब्रिड होमोजीनियस और हेटेरोजाइगस होता है। क्या होता है, होमोजीनियस और हेटेरोजाइगस होता है। प्योर लाइन और ये जो होते हैं ना होमोजीनियस, क्या होते हैं, होमोजीनियस एंड होमोजाइगस होते हैं। ये क्या होते हैं? होमोजाइगस होते हैं, है ना। इसके बाद सिंथेटिक, ये हेट्रोजीनस हेट्रोजाइगस होते हैं ना, हेट्रोजीनस एंड हेट्रोजाइगस, ठीक है, हेट्रोजीनस और हेट्रोजाइगस होते हैं। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर है 10, the deliberate mixture of isogenic line, closely related line, unrelated line. मतलब isogenic line, closely related lines और अनरिलेटेड लाइन, तीनों के मिक्सचर को, है ना, क्या कहते हैं? जैसे मैकडोनाल्ड, ठीक है, मतलब तीन प्रकार की दारू आपने मिला ली, कॉकटेल बना लिया, बात समझ रहे हो ना। जैसे प्रोफेसर चॉइस है, ब्लैक डॉग है और एक तीसरी है ना देसी पौआ सन्नी का, वो आपने मिक्स बना लिया। अब क्या हो गया? तो आंसर है मल्टी लाइन। क्या है? Multi line. ये तीनों का जो मिक्सर होता है ना, किस किस का? Isogenic line, closely related line और अनरिलेटेड लाइन, तीनों के मिक्सर को क्या कहते हैं हम? तो आंसर है मल्टी लाइन कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following crops is highly sensitive against the two four D. ऐसा लिखा है, ध्यान से सुनना, कि टू फोर डी के प्रति कौन सी फसल जो है अत्यधिक संवेदनशील होगी। मतलब अगर आप फील्ड के अंदर टू फोर डी का स्प्रे करो, अगर आप गेहूं के खेत में टू फोर डी का स्प्रे करोगे तो क्या गेहूं की क्रॉप पर टू फोर डी का कोई असर होगा क्या? क्यों असर होगा? तो आंसर नहीं होता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि टू फोर डी काम करता है डाइकोट को। टू फोर डी किसको मारता है? डाइकोट को, है ना। टू फोर डी किल करता है डाइकोट प्लांट्स को। ठीक है, तो क्या भाई वीट गेहूं जो है डाइकोट है? नहीं। क्या हमारा राइस डाइकोट है? नहीं। ठीक है, क्या कॉटन डाइकोट है? यस, ये डाइकोट प्लांट है, कॉटन एक डाई। तो आप क्या कॉटन के अंदर टू फोर डी छिड़कना चाहिए? बिल्कुल नहीं छिड़कना चाहिए। अगर छिड़कोगे तो वो मर जाएगी। क्यों? क्योंकि डाइकोट है, ये किसको मारता है? डाइकोट को। तो भाई सेंसिटिव क्यों होगा? डाइकोट ये होगा कॉटन। सोरगम भी क्या है? मोनोकोट है। ये सब मोनोकोट है, ये दोनों मोनोकोट है, ये क्या है? ये भी मोनोकोट है ना। तो टू फोर डी मोनोकोट पर कोई असर नहीं करता। ठीक है, दिन भर छिड़को कोई दिक्कत नहीं है ना, बात समझना। एक पढ़ते होंगे आप ड्रिफ्ट हैजार्ड किसमें हो जाता है? कॉटन के अंदर है ना, टू फोर डी से हो जाता है। तो टू फोर डी डाइकोट प्लांट को किल करता है और कॉटन एक डाइकोट प्लांट है। ठीक है, तो कॉटन फील्ड में आप टू फोर डी मत छिड़कना, नहीं आपका खेत बर्बाद हो जाएगा। चलिए, the fruit of buckwheat is botanically, buckwheat जो होता है ना सूडो सीरियल होता है ना, ये क्या है? सूडो सीरियल। ठीक है, सूडो सीरियल होता है। तो ये सूडो सीरियल है, उसे हम बकवीट कहते हैं। ठीक है, तो आंसर इसका जो फ्रूट टाइप होता है एकीने, कौन सा होता है भाई? एकीने होता है। ठीक है, चलिए, आप ये जानते होंगे कैरियोप्सिस किसका होता है? सीरियल का। ठीक है ना, पोड किसका होता है? ऐसे ग्राम है, इन सब का पोड होता है, पल्सेस का, पल्सेस का पोड होता है। कोव आप कह सकते हो किसके अंदर? कोव अपना, ठीक है, कोव फ्रूट टाइप नहीं, एक प्रकार से फ्रूट टाइप। अगर मक्का आप, आपके अगर दिमाग में आ रहा हो कि सर मक्का नहीं, मक्का एक सीरियल क्रॉप और सीरियल का कैरियोप्सिस होता है ना। क्वेश्चन नंबर 13 है कि बरसीम, बरसीम का ओरिजिन प्लेस क्या है ना। Berseem a Trifolium alexandrinum is a native of, तो कहाँ की है? इजिप्ट की है। कहाँ की है भाई? इजिप्ट की है ना।
बरसीम जिसको हम क्या कहते हैं, किंग ऑफ फोडर क्रॉप भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम, किंग ऑफ फोडर क्रॉप कहते हैं। तो कहाँ की है, तो याद रखना आप, है ना, इजिप्ट की है। अब क्वेश्चन नंबर है भाई 14, ratooning is practised as a matter of routine, कि रेटूनिंग किस में करते हैं, तो किसमें करते हैं हम, शुगर केन और नेपियर ग्रास के अंदर करते हैं। अब हम थोड़ा समझते हैं रेटूनिंग क्या होती है, थोड़ा समझ लेते हैं ना, क्या होती है रेटूनिंग समझना। कि हमने शुगर केन, आपने शुगर केन सभी जानते हैं आप लोग कि शुगर केन में हम प्लांटिंग के लिए कौन सा मटेरियल इस्तेमाल करते हैं ना। अगर आपको शुगर केन का कल्टीवेशन करना है, क्या करना है, सोइंग करनी है ना, तो आप शुगर केन में क्या यूज करते हैं, शुगर केन के लिए आप क्या बाजार से सीड खरीद के लाओगे, तो नहीं, शुगर केन एक वेजिटेटिवली प्रोपोगेटेड क्रॉप है, ठीक है। तो हम शुगर केन के अंदर सोइंग के लिए क्या लेते हैं, स्टेम कटिंग। क्या यूज करेंगे हम, स्टेम कटिंग, है ना, क्या स्टेम कटिंग या फिर सेट का इस्तेमाल करते हैं, किसका, सेट्स का, स्टेम कटिंग या सेट्स का यूज करते हैं, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन ये पूछा जाएगा आपसे क्या कि भाई ये जो है ना स्टेम होता है, ये देखो शुगर केन का प्लांट है, तो इसमें कौन सा वाला हिस्सा यूज करोगे आप, है ना, क्या नीचे वाला पार्ट इस्तेमाल करोगे या बीच वाला पार्ट यूज करोगे या अपर वन थर्ड, ये अपर वन थर्ड या बीच वाला टू थर्ड या अपर नीचे वाला वन थर्ड इस्तेमाल करोगे, है ना, कौन सा यूज करोगे। तो आप कौन सा इस्तेमाल करेंगे, हम हम इसमें इस्तेमाल करेंगे ऊपर वाला वन थर्ड। कौन सा, अपर वन थर्ड पार्ट इस्तेमाल करते हैं ना। शुगर केन सोइंग के लिए ये वाला जो पार्ट है ना, अपर वन थर्ड पार्ट, कौन सा, अपर, ठीक है, ये वाला इस्तेमाल करते हैं। क्यों, क्योंकि इसमें ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा होती है। क्या होती है, ग्लूकोज की मात्रा इसमें ज़्यादा होती है, इसलिए हम क्या करते हैं one third part, upper one third part क्या है, तो आंसर यूज करते हैं। क्लियर है। चलिए ये क्वेश्चन हो गया एक, है ना, ये पूछेंगे आपसे, ये कई बार एग्जाम में पूछते हैं कि शुगर केन में हम कौन सा पार्ट यूज करते हैं, अपर वन थर्ड पार्ट यूज करते हैं सोइंग के लिए। क्यों, क्योंकि इसमें ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा होती है ना, ठीक है, ठीक है, ग्लूकोज कंटेंट क्या होता है ज़्यादा, ठीक है। तो आंसर है शुगर केन की हम सोइंग किससे, सेट से करते हैं या फिर स्टेम कटिंग के द्वारा करते हैं। चलिए अब हमने कर दिया फर्स्ट ईयर के अंदर सोइंग, हमने फर्स्ट ईयर के अंदर क्या कर दी, सोइंग, है ना, आपने फील्ड में ये सोइंग कर दिया जी, ठीक है, क्या कर दी, सोइंग। अब ये क्रॉप बड़ी होगी, ठीक है, 12 महीने लगेंगे, 18 महीने लगेंगे ना, अगर एक साल ही है, अर्ध साल ही है तो, है ना, तो ये शुगर केन बड़ी हो गई। आपने क्या कर लिया, हार्वेस्ट, है ना, इसको कर लिया आपने हार्वेस्ट। शुगर केन जो क्रॉप है ये देखो, ये मैच्योर हो गई क्रॉप, ठीक है, ये अपना फील्ड है, शुगर केन क्रॉप क्या हो गई मैच्योर। अब ये मैच्योर होने के बाद आपको करना है हार्वेस्ट। तो हार्वेस्ट ऐसे करते हैं, है ना, कि यहाँ से कट करते हैं, यहाँ से कुछ पार्ट सोइल के अंदर छोड़ देते हैं, कुछ पार्ट क्या करते हैं सोइल के अंदर हम छोड़ देते हैं, यहाँ से हार्वेस्टिंग। तो अब जो बचा हुआ पार्ट है ना, रिमेनिंग पार्ट, इससे सेकंड क्रॉप लेते हैं, इसी से हम क्या कहते हैं, सेकंड क्रॉप लेते हैं। अरे भाई इसी से क्या लेते हैं हम, सेकंड क्रॉप लेते हैं, इसी को क्या बोलते हैं, रेटूनिंग। इसी को क्या बोलते हैं, हमको दोबारा से सोइंग करने की आवश्यकता नहीं है, कि हम दोबारा से सोइंग करें, नहीं, हमको दोबारा से सोइंग करने की आवश्यकता नहीं होती। क्या? तो जो प्रीवियस क्रॉप जो है उसका जो रिमेनिंग पार्ट है उससे नेक्स्ट क्रॉप हम लेते हैं, उसी को बोलते हैं रेटूनिंग। और रेटूनिंग करते हैं हम शुगर केन और नेपियर ग्रास में बार बार करते हैं, ठीक है ना। मोस्ट इंपोर्टेंट ये है कि जब हम रेटूनिंग करते हैं हमको 20% एक्स्ट्रा नाइट्रोजन की आवश्यकता पड़ती है, कितनी? 20%। तो आपको मैंने एक क्वेश्चन के साथ यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन बता दिए, तो आप इस सबको नोट कर लेना, ठीक है ना। The crop grow on degraded land, ठीक है, फॉर इंप्रूवमेंट is called, है ना, कि भाई परती भूमि जो होती है, बेकार जमीन है परती भूमि, अगर उसको सुधारने के लिए तो फसल लगाते हैं तो उसको कौन सी, तो आंसर है कंजर्वेशन क्रॉप कहते हैं। चलिए क्या कहते हैं, conservation crop. Question number 16, pheromone trap attract, trap है ना, कि फेरोमोन ट्रैप भाई किसको आकर्षित करते हैं, तो आंसर है मेल। किसको? मेल को। फेरोमोन ट्रैप जो है हम इंसेक्ट को पकड़ने के लिए करते हैं। अब कौन सा, फीमेल इंसेक्ट को या मेल को, तो आंसर मेल को, है ना, क्योंकि यही भटकता है इधर उधर, ठीक है ना। हम क्या करते हैं कि ये कोई क्रॉप है, है ना, ये अपनी कोई क्रॉप है, इसके बीच में हम लगाते हैं फेरोमोन ट्रैप। फेरोमोन ट्रैप आता है एक ऐसा, आप देखोगे एक प्लास्टिक का आता है ऐसा, है ना। इसके बीच में क्या करते हैं हम, इसके बीच में क्या करते हैं, तो इसके बीच में लगा देते हैं हम एक कैप्सूल टाइप, ठीक है ना। हमने बीच में होता है कैप्सूल, है ना, ये एक केमिकल, सिंथेटिक केमिकल्स इसके अंदर लगा दिया हमने, इससे क्या निकली स्मेल, है ना। जैसे कॉटन, कॉटन है तो पिंक बॉलवर्म है, क्या है, पिंक बॉलवर्म, ठीक है। अब हमको पिंक बॉलवर्म को कंट्रोल करना है। कंट्रोल कैसे करेंगे, जनसंख्या कंट्रोल कैसे करते हैं, अगर बच्चे पैदा ना हो तो जनसंख्या कंट्रोल हो जाएगी, बच्चे पैदा अगर नहीं होंगे तो आप मेल मेल को इकट्ठा कर लो, कैसे भी करके मेल जो प्रजाति है उसको कंट्रोल कर लो। अब मेल को कैसे पकड़ेंगे, बोले उनको बुलाओ फीमेल का कि इधर फीमेल है, आओ इधर तुम, ठीक है ना। तो उनको ऐसे आभास होता है, ऐसा फील कराया जाता है कि आओ भाई इधर फीमेल है, तुम कहाँ घूम रहे हो इधर उधर, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक केमिकल, इस केमिकल से होती है कुछ स्मेल सीक्रेट होती है ना, इससे क्या होती है स्मेल सीक्रेट। अब जितने भटकते हुए जो मेल होते हैं, ऐसा लगता है यार इधर फीमेल है, चलो इधर फिर क्या है, तो इधर आते एक एक करके आते, इधर ये जाल ट्रैप है ना, ये इधर फीमेल वीमेल कुछ नहीं है, ठीक है। आने के बाद देखते हैं इधर तो कुछ नहीं है, पागल बन गए। और एक बार जब इसके अंदर चले जाते हैं तो यहाँ पर एक पॉलीथीन लगी होती है और इसके अंदर फंस जाते हैं, दोबारा से बाहर नहीं निकल पाते। तो धीरे धीरे करके भाई खेत के अगर मेल ऐसे इकट्ठा होते गए, मरते गए, तो जनसंख्या हो जाएगी कंट्रोल, क्योंकि अकेली फीमेल क्या करेगी, बच्चे कैसे पैदा होंगे, है ना। तो हम इस प्रकार से क्या कर सकते हैं, किसको, मेल को कंट्रोल। तो फीमेल जो ट्रैप होता है वो सिर्फ किसको अट्रैक्ट करता है, मेल को अट्रैक्ट करता है ना। फीमेल के द्वारा फेरोमोन का सिक्रेशन होता है, किससे, फीमेल से, है ना। अब यहाँ पर हम आर्टिफिशियल कैसे आते हैं, मार्केट के अंदर आर्टिफिशियल होते हैं ना। चलिए आगे बात करते हैं। अगला इंपॉर्टेंट, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाले कल या परसों के एग्जाम में आएगा फिर से, है ना, कि cross between inbred line and open pollinated, है ना, इनब्रीड और ओपन पोलिनेटेड के बीच क्रॉस कराना है ना।
इनब्रीड और ओपन पोलिनेटेड के बीच क्रॉस कराना क्या कहते हैं इसे हम? टॉप क्रॉस कहते हैं। क्या कहते हैं इसे हम? टॉप क्रॉस कहते हैं ना, याद रखना, शीर्ष क्रॉस कहते हैं, ठीक है, टॉप क्रॉस कहते हैं इसको हम। चलिए क्लियर है, इसका है ना टॉप क्रॉस भी कहते हैं, और इसका दूसरा नाम इनब्रीड वैरायटी क्रॉस भी होता है भाई। टॉप क्रॉस का दूसरा नाम इनब्रीड वैरायटी क्रॉस भी होता है। तो यहाँ पर answer both A and B आएगा ना, आंसर क्या आएगा? ए एंड बी। लेकिन पेपर में ये वाला नाम नहीं आता, पेपर में देखता रहा ना टॉप क्रॉस ही आता है। इसी का दूसरा नाम इनब्रीड वैरायटी क्रॉस भी होता है। चलिए है ना, अगला है कि the change, the change in the nucleotide में involve replacement of one purine by another purine और one pyrimidine by another pyrimidine, such changes called, इसे क्या कहते हैं? तो इसे हम ट्रांसलेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्रांसलेशन। देखो क्या होता है, बहुत ही सिंपल है। क्या कि जब है ना म्यूटेशन होता है, क्या जीन म्यूटेशन, क्या होता है? जीन म्यूटेशन या पॉइंट म्यूटेशन जो होता है, वहां पर क्या होता है कि एक न्यूक्लियोटाइड का रिप्लेसमेंट किसी दूसरे न्यूक्लियोटाइड से होता है। तो जब प्यूरिन का रिप्लेसमेंट, जब प्यूरिन का रिप्लेसमेंट किसी अनदर प्यूरिन से होता है, जब प्यूरिन का रिप्लेसमेंट किसी अनदर प्यूरिन से, या फिर जब किसी पायरिमिडिन का रिप्लेसमेंट, जब किसी पायरिमिडिन का रिप्लेसमेंट किसी अदर पायरिमिडिन से होता है ना, अदर पायरिमिडिन से होता है, तो इसे क्या कहते हैं? एक दूसरे का रिप्लेसमेंट प्यूरिन से प्यूरिन का या पायरिमिडिन से पायरिमिडिन का होता है, तो इसे क्या कहते हैं? इसे हम ट्रांसलेशन कहते हैं। ट्रांसलेशन क्या सर ऐसा हो सकता है? तो इसका आंसर तो हो गया ट्रांसलेशन, है ना। ये क्या ऐसा हो सकता है कि प्यूरिन से पायरिमिडिन, कि प्यूरिन से पायरिमिडिन या पायरिमिडिन से प्यूरिन, कि प्यूरिन का रिप्लेसमेंट किसी पायरिमिडिन से हो जाए, है ना, किसी पायरिमिडिन से हो जाए, और, और क्या हो जाए, और स-, या फिर किसी पायरिमिडिन से ऐसा हो जाए उल्टा, है ना, प्यूरिन से पायरिमिडिन या पायरिमिडिन से प्यूरिन, तो इसे क्या कहोगे आप? तो इसे ट्रांसवर्सन, इसे क्या कहेंगे फिर हम? ट्रांसवर्सन कहेंगे, है ना। चलिए अब ये फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन क्या होता है? फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन के अंदर क्या होता है, ठीक है, इसके अंदर एक इतना छोटा सा बदलाव, एडिशन या डिलीशन होता है, ठीक है। फ्रेम शिफ्ट के अंदर एक सिंगल न्यूक्लियोटाइड के अंदर बदलाव होता है, ठीक है। जैसे आप नाम सुनते होंगे सिकल सेल एनीमिया, एक बीमारी होती है due to the frame shift mutation. चलिए, है ना, अगला है non ionizing physical mutagen, most important. अगला क्वेश्चन ये भाई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये आएंगे कल के एग्जाम में ना, 11 तारीख के एग्जाम में यहाँ से एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है। Non ionizing physical mutagen, X rays, beta rays, alpha और यूवी। तो आंसर अल्ट्रावायलेट जो होती है ना, अल्ट्रावायलेट जो रेडिएशन होती है, ठीक है, यूवी, ये नॉन आयोनाइजिंग होती है, याद रखना। ये चारों फिजिकल म्यूटाजन है, ये चारों फिजिकल म्यूटाजन है, याद रखना, चारों फिजिकल है। लेकिन ये जो तीन है ना, स्टार्टिंग के तीन, ये आयोनाइजिंग रेडिएशन होते हैं, याद रखना, ये आयोनाइजिंग क्या होते हैं, ये आयोनाइजिंग होते हैं, क्लियर है, आयोनाइजिंग होते हैं, ये क्या होता है, आयोनाइजिंग। लेकिन ये क्या होता है, नॉन आयोनाइजिंग होते सभी क्या है, होते सभी, याद रखना क्या है, फिजिकल, चारों फिजिकल म्यूटाजन है, लेकिन ये नॉन आयोनाइजिंग होता है, ये आयोनाइजिंग होते हैं। अगला है।
White fly and thrips are effectively control by, तो आंसर है सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड, है ना। जो सकिंग पेस्ट होते हैं, सकिंग पेस्ट को किससे कंट्रोल करते हैं, तो आंसर है सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड। बेस्ट एग्जांपल जैसे इमिडाक्लोप्रिड नाम से चल रहा है आजकल, है ना, इमिडाक्लोप्रिड, ठीक है, इसके द्वारा जनरली हम क्या करते हैं, इनको कंट्रोल करते हैं। चलिए अगला है, ठीक है, एग्जाम्पल ऑफ एलो टेट्राप्लोइड, है ना। Allo tetraploid cotton yes, potato yes, rye yes, सभी एलो टेट्राप्लोइड के एग्जाम्पल है ना। इसका अगला मोस्ट इंपोर्टेंट है ना, गाइगेंटिज्म। ये क्वेश्चन ही मोस्ट इंपोर्टेंट है कि गाइगेंटिज्म किसके कारण होता है, मतलब पॉलीप्लोइड, जो पॉलीप्लोइड प्लांट होते हैं वो डिप्लोइड के कंपैरिजन में थोड़ा इनका साइज बड़ा होता है ना। पॉलीप्लोइड प्लांट जो होते हैं, चाहे वो ऑटो हो चाहे एलो हो, कोई सा भी प्लांट हो, पॉलीप्लोइड प्लांट डिप्लोइड के कंपैरिजन में थोड़ा साइज में बड़े होते हैं, उसी को गाइगेंटिज्म कहते हैं। इसी को विशालकाय, दैत्याकार है ना, साइज में बड़ा होना, जैसे एक नॉर्मल इंसान और एक खली है, ठीक है ना, ऐसा समझो बात को। तो ये जो नॉर्मल प्लांट होते हैं डिप्लोइड, उनके कंपैरिजन में पॉलीप्लोइड प्लांट जो होते हैं ना, वो थोड़ा साइज में बड़े होते हैं, इसको गाइगेंटिज्म कहते हैं। तो जनरली ऑटो पॉलीप्लोइड स्पीसीज होती हैं, जैसे तरबूज है तो ऑटो ट्रिप्लोइड प्लांट जैसा वाटरमेलन, ऑटो है ना, वाटरमेलन है, ध्यान से सुनना है ना, वाटरमेलन हुआ, एप्पल हुआ, है ना, ठीक है, बनाना, ये सब क्या है, ऑटो ट्रिप्लोइड है। अरे ये सब क्या है, ऑटो ट्रिप्लोइड होते हैं कि नहीं, ये सब ऑटो ट्रिप्लोइड। तो ये जो ऑटो ट्रिप्लोइड है ना, इनका साइज जो होगा, ठीक है, डिप्लोइड से कंपैरिजन में थोड़ा ज्यादा होता है, बड़ा होता है, तो इसको कहते हैं गाइगेंटिज्म, है ना, क्या, ऑटो ट्रिप्लोइड। चलिए, Virus free plant are obtain by which culture medium, तो आंसर है एंथर कल्चर। किससे, एंथर कल्चर से वायरस फ्री प्लांट बनाए जाते हैं। अगर ये पूछा कि हैप्लोइड प्लांट किससे बनाते हैं, तो आप बताएंगे हैप्लोइड प्लांट बनाते हैं एंथर कल्चर से। किससे, एंथर कल्चर से। चलिए, एग्रोबैक्टीरियम मीडिएटेड जीन ट्रांसफर, ठीक है, आपने सुना होगा कि हम प्लाज्मिड के द्वारा क्या करते हैं, जीन ट्रांसफर करते हैं, प्लाज्मिड के द्वारा जीन ट्रांसफर करते हैं। तो जो एग्रोबैक्टीरियम प्लाज्मिड का यूज करते हैं हम, ठीक है, इस वेक्टर के द्वारा, वेक्टर के द्वारा gene transfer, vector mediated gene transfer mechanism होती है बायोटेक्नोलॉजी के अंदर। तो हम भाई ये इसका यूज करते हैं ओनली डाइकोट प्लांट में। किसमें, डाइकोट प्लांट में इसका यूज किया जाता है। चलिए, हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस के और नाम क्या कहें, तो horizontal resistance, general resistant, minor gene, polygenic, answer all of these. अब देखो हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस, वर्टिकल रेजिस्टेंस क्या होती है वो मैं पूरा डिटेल पढ़ा चुका हूँ, आप पुरानी वीडियो जाकर देखें पैथोलॉजी की, वहाँ पर मैं पूरा डिस्कस कर चुका हूँ। वो पुरानी वीडियो लगभग एक डेढ़ साल पुरानी है, आप उसको देखें, आपको हर चीज़ क्लियर हो जाएगी। अगर आपको ये वाला टॉपिक पढ़ना है, समझना है अच्छा, तो आप पुरानी वीडियो देखें, करीब एक साल पुरानी वीडियो है हॉरिजॉन्टल वर्टिकल की, तो आपको वहाँ पर एक एक चीज़ क्लियर हो जाएगी। चलिए, है ना, अगला पॉइंट है the irrigation, irrigation water applied in furrow method in potato should. तो भाई कितना कवर होना चाहिए, तो अप टू टू थर्ड are, दो तिहाई हिस्सा जो रिज का है वो कवर होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 27, लेडी बर्ड बीटल क्या है? तो आंसर है लेडी बर्ड बीटल होती है प्रीडेटर, ठीक है। लेडी जो है किसी को पकड़कर, है ना, प्रीडेटर क्या होते हैं? देखो प्रीडेटर क्या होता है, अपने जो होता है शिकार उसको पकड़कर मार के खाते हैं ना, जो प्रे होता है ना उसको पकड़कर मारकर खा जाते हैं। इनको अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करने के लिए they require more than one host, ये डेफिनेशन होती है ना, they require, they require more than one host, है ना, more than one host, one host, ठीक है। अपनी लाइफ साइकिल चलाने के लिए एक से ज्यादा होस्ट की आवश्यकता होती है, ठीक है। जो पैरासिटोइड होते हैं ना, पैरासिटोइड, ठीक है, प्रीडेटर पैरासिटोइड, पैरासिटोइड से, पैरासिटोइड जिसको मारेगा ना, एक इंसेक्ट जब किसी दूसरे को मारेगा वो पैरासिटोइड, दोनों का साइज सेम होता है, इक्वल होता है। लेकिन यहाँ पर ऐसा होता है कि प्रीडेटर बड़ा होता है और प्री छोटा होता है, शिकार करने वाला बड़ा होता है, ठीक है, शिकारी बड़ा होता है, जिसका शिकार होता है वो छोटा होता है साइज में, तो ये आराम से उसको पकड़ के मार के खा जाता है। लेकिन पैरासिटोइड में क्या होता है कि पैरासिटोइड में इक्वल साइज होता है, दोनों बराबर के होते हैं, जो जिसको खाएगा ना वो बराबर के होते हैं। और पैरासिटोइड में क्या होता है, एक ही होस्ट की आवश्यकता पड़ती है, सिंगल होस्ट, ठीक है, याद रखना। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 28, the principal active ingredients in neem plant कौन सा होता है? एजा डायरेक्टिन, कौन सा होता है? एजा डायरेक्टिन है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर है 29 कि वेटलैंड प्लाउ इज स्मॉलेस्ट, सबसे छोटा कौन सा होता है? तो देसी वुडन प्लाउ जो होता है वो वेटलैंड प्लाउ सबसे छोटा होता है ना। लास्ट है the optimum period of sowing of capsularis jute, Corchorus capsularis jute, jute होती है ना, कैप्सू-, कॉर्कोरस कैप्सुलरिस, तो मार्च अप्रैल के अंदर कब करते हैं उसको? मार्च अप्रैल, है ना। और उसको अप्रैल मई में अगर आए ना कॉर्कोरस ओलिटोरियस, जो ओलिटोरियस होती है कि नहीं, ओलिटोरियस, उसको करते हैं अप्रैल मई में, और कैप्सुलरिस को करते हैं मार्च अप्रैल के अंदर, ठीक है ना। तो एक एवरेज कभी पूछा तो, तो एवरेज अप्रैल आ रहा है दोनों में बीच में, देखो अप्रैल, कभी ओनली यही पूछा कि जूट की सोइंग कब करोगे, है ना, कॉमन क्वेश्चन आया है, वहां पर नाम नहीं दिया आपको कि कैप्सुलरिस लगाना आपको कि ओलिटोरियस लगाना, ओनली जूट बोला, ठीक है। तो एग्जाम में या तो मार्च अप्रैल आएगा, मई अप्रैल आएगा, अप्रैल जरूर आएगा, ठीक है। तो वो आंसर आप लगा देना। आई होप आपको 30 क्वेश्चन ये समझ आए होंगे। जिन स्टूडेंटों को बैंक ऑफ महाराष्ट्र के इंटरव्यू की प्रिपरेशन करनी है तो 11 तारीख के बाद, ठीक है, 11 तारीख के बाद अपने इंटरव्यू सेशन स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। वो स्टूडेंट और जो होंगे फ्री ऑफ कॉस्ट होंगे ना, फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, कितने होंगे? फ्री ऑफ कॉस्ट होंगे। और आपको एक बेहतर गाइडेंस मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, क्योंकि मैंने जितने इंटरव्यू दिए हैं तो जितने यूट्यूब पर जो पढ़ाते हैं AGRICULTURE उनसे ज़्यादा दिए होंगे, ठीक है, इस बात की गारंटी है। जितने गवर्नमेंट एग्जाम क्वालिफाई किए और इंटरव्यू दिए हैं, तो जितने यूट्यूब पर पढ़ाते हैं कुछ तो ऐसे पढ़ाते हैं जिनने कोई भी इंटरव्यू भी नहीं दिया, ठीक है, तो उनसे तो मैं आपको एक अच्छा गाइडेंस दे दूंगा और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको गाइडेंस मिलेगा, ठीक है। अगर आपको इंटरव्यू की प्रिपरेशन करनी है तो आप बिल्कुल मेरे को, है ना, मेरा जो व्हाट्सअप नंबर है आप मेरे को इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। 11 तारीख के बाद अपना इंटरव्यू का अपन प्रैक्टिस का चालू कर देंगे। तो आई होप सारे क्वेश्चन अगर आपको समझ आए तो क्या करें भाई, चैनल का जो लाइक का बटन है, लाइक बटन करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद।